हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल knowledge sky पर और मैं हूं आपका दोस्त अंबर तिवारी। और चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी सुबह दस बजे की क्लास। तो first of all a very warm good morning to you all. और चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारे वोकैब कैप्सूल की क्लास है जिसमें हम डेली डिस्कस करते हैं the Hindu vocabulary को आप सभी के साथ। जी हाँ दोस्तों, the Hindu vocabulary जिसमें हम आप सभी के साथ डिस्कस करते हैं। तो इसमें हम डिस्कस करते हैं डेली दस बहुत इंपॉर्टेंट the Hindu editorial के वर्ड जो कि आपके यूपीएससी लेवल के एग्जाम्स के लिए, सीजीएल के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। और जो लोग बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी ज़रूरी, क्योंकि बैंकिंग में भी आजकल हम सभी जानते हैं कि जो आपके वर्ड्स मीन वर्ड्स आते हैं, एंटोनिम्स सिनोनिम्स आते हैं, ठीक है, और जो फिलर्स आते हैं, क्लोज टेस्ट आते हैं, वो कहीं ना कहीं आपके आजकल the Hindu, the Economist इन्हीं पर से आ रहे हैं, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ले दे के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, ये जो क्लास है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो आज है सात जुलाई, सात जुलाई दो हज़ार बीस और सात जुलाई दो हज़ार बीस के चलिए आइए हम स्टार्ट करते हैं। So here we have the very first word that is the invasive. Invasive एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है आक्रामक होना, है ना। इन्वेसिव एक एडजेक्टिव और इसका मतलब होता है आक्रामक होना। तो यदि हम इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग है tending to spread very quickly and undesirably और हार्मफुली। अर्थ इसका हिंदी में यदि हम बात करें तो बहुत जल्दी और अवांछनीय रूप से या हानि रहित रूप से फैलने वाले की प्रवृत्ति, मतलब बहुत जल्दी जो चीज़ आक्रामकता के साथ क्या हो जाए, फैल जाए। यदि हम इसके सिनोनिम्स की बात करें तो इसके सिनोनिम्स होंगे नौसी और इंटरफेयरिंग, ठीक है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम इसका, that the samples tested in the series may not include a high proportion of health care staff involved in the invasive procedure. आगे बढ़ते हैं, अगला जो वर्ड है आपका है यह हीव। हीव एक वर्ब है, इसका मतलब होता है उत्तोलन। उत्तोलन का मतलब होता है कुछ भारी सामान उठाना या ढोना, ठीक है, उस वे में हम इसको यूज़ करते हैं। तो हम इसके यदि मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होगा लिफ्ट और haul with great effort, something heavy with great effort, मतलब आप बहुत मुश्किल लगा के किसी चीज़ को उठाने की कोशिश कर रहे हैं तो वहाँ पर यू आप इस वर्ड को यूज़ करेंगे लिफ्ट और हॉल को, ठीक है। यदि हम इसके अर्थ की बात करें तो इसका अर्थ होगा हिंदी में बड़े प्रयास से किसी चीज़ को उठाना या फिर उसे ढोना, ठीक है। इसके लिए हम एंटोनिम्स की बात, सिनोनिम्स देख लें तो इसके सिनोनिम्स होंगे हॉल, पुल, ल्यूग, ड्रैग और एंटोनिम्स होंगे इसके पुश। इसका एक एग्जाम्पल ज़रूर हम देख लेते थे कि एग्जाम्पल क्यों ज़रूरी है, मैं बार बार डेली क्लास में आप सभी को बता दूँ प्यारे बच्चों, इसलिए ज़रूरी है आप सभी के लिए क्योंकि यदि आप एग्जाम्पल के साथ इन वर्ड्स को यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको उन वर्ड्स को याद रखने में, लिंक करके रखने में काफ़ी मज़ा आएगा।
After he tried to he after he tried to heave the heavy weight above his head for the third time, the weak lifter decided to give up. चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड है ट्रोव। ट्रोव एक नाउन है और इसका मतलब होता है निधि। ट्रोव एक नाउन है और इसका मतलब क्या होता है? निधि होता है। इसका मीनिंग होगा अ स्टोर ऑफ वैल्यूएबल और delightful things. The store of valuable and delightful thing. निधि क्या होती है? निधि आप लोग उस वे में ले सकते हैं, जैसे जो आपकी संपत्तियां होती हैं उन, है ना, उनके उनके लिए हम यूज़ करते हैं ना वर्ड निधियाँ हमारी, तो उसी के लिए आप यूज़ करेंगे, उसी कंटेक्स्ट में आप यूज़ करेंगे, है ना। तो निधियाँ हैं आपकी। तो जैसे कि मूल्यवान या रमणीय वस्तुओं का भंडार। फॉर एग्जांपल आप एक ब्रिलियंट स्टूडेंट रहे हैं तो आपके फोल्डर में आपकी सारी की सारी मार्कशीट रखी होंगी, है ना, आप या फिर आपके एक कबर्ड में आपकी ट्रॉफीज़ या मेडल्स रखे होंगे जो आपको आपके थ्रू आउट द एकेडमिक्स मिले होंगे, तो वो आपके लिए क्या कहलाएगा? ट्रोव कहलाएगा एक। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो इसके सिनोनिम्स होंगे एक्यूमुलेशन, है ना, एग्लोमरेशन, बैकलॉग और कॉन्ग्लोमरेशन, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसके एंटोनिम्स होंगे junk, dispersion, reduction and shrinkage. एक एग्जाम्पल ज़रूर देख लेते हैं हम। So I discover the trove of candy bars and pop tears in my teen son's pillow case. आगे बढ़ते हैं। अगला जो वर्ड है that is the vitiate. Vitiate एक वर्ब है और इसका मतलब होता है भ्रष्ट करना। विटिएट एक वर्ब है और इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? भ्रष्ट करना। तो इसका मीनिंग होगा स्पॉइल और इम्पेयर द क्वालिटी और द इफिशिएंसी ऑफ समथिंग, है ना, मतलब किसी वस्तु की गुणवत्ता या उसकी दक्षता को खराब करना, किसी चीज़ की क्वालिटी को, उसकी एफिशिएंसी को, हिंदी में बोले तो गुणवत्ता या दक्षता को खराब कर देना। तो इसमें सिनोनिम्स की बात करें तो इसके सिनोनिम्स होंगे एनहिलेट और नेगेट, क्वेस और एबेट। वहीं हम इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसके एंटोनिम्स होंगे allow, help, permit and affirm. Example ले लेते हैं तो इसके एग्जाम्पल होंगे changes at the point may actually vitiate the entire system. Plenary, plenary एक एडजेक्टिव और इसका मतलब होता है परिपूर्ण। प्लानरी एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है परिपूर्ण। यदि हम इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होगा एब्सोल्यूट, मतलब अपने आप में संपूर्ण या पूर्ण। इसके सिनोनिम्स देखते हैं तो इसके सिनोनिम्स होंगे unconditional, unlimited, unrestricted and comprehensive. यदि इसके एंटोनिम्स की बात करें सिनोनिम्स के अलावा तो सिनोनिम्स के अलावा एंटोनिम्स होंगे इसके एब्रीविएटेड, एब्रीडेट, डिमिनिश्ड और रिड्यूस्ड। इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते तो इसके एग्जाम्पल होगा the delegation of the international convention was given plenary authority to negotiate a treaty in the nation's best interest. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो वर्ड है हमारा दैट इज दी कंट्रीशन। कॉन्ट्रीशन, कॉन्ट्रीशन एक नाउन है, इसका मतलब होता है पश्चाताप करना, है ना, रिग्रेट करना। रिग्रेट तो नहीं है ना, रिग्रेट तो पछतावा होगा, पश्चाताप इज डिफरेंट फ्रॉम रिग्रेट। चलिए तो इसके मीनिंग की बात कर ले तो इसका मीनिंग होगा the state of feeling sorry for bad behaviour, the state of repentance. मतलब जब आप किसी के साथ गलत सलूक करते हो, बुरा व्यवहार करते हो, तो उसके बाद आपको जो पछतावा होता है उस केस में आप यूज़ करेंगे कॉन्ट्रीशन वर्ड को। ठीक है, इसके सिनोनिम्स होंगे कॉन्ट्रिटेंसेस, गिल्ट, पेंटेंस, रिग्रेट, रिमोर्स या रैपिटेंस। ठीक है, इसके लिए हम बात करें एंटोनिम्स की तो एंटोनिम्स होंगे इम्पेटेंस, है ना, या फिर रिमोरलेसनेस। एग्जाम्पल की हम बात करते हैं, the defendant pled guilty to the crime for to the crime and expressed heartful contrition for the thing he had done. आगे बढ़ते हैं हमारे अगले वर्ड की तरफ। हमारा अगला वर्ड है प्लेनेटिव। प्लेनेटिव जो वर्ड है ये एक एडजेक्टिव और इसका मतलब होता है दुखी। प्लेनेटिव एक एडजेक्टिव और जिसका मतलब क्या होता है दुखी। इसके मीनिंग की हम बात करें तो इसका मीनिंग होगा एक्सप्रेसिंग सफरिंग और sadness, sounding sad and mournful, है ना, मतलब दुख या दुख व्यक्त करना या दुखी और शोकाकुल दिखना या होना, है ना। मतलब जब आपने कुछ कर लिया और आप ऐसे मुंह लटकाते हुए बैठे हुए तो that is something known as plaintive. Plaintive मतलब दुखी होना या दुखी चेहरा बनाए रहना। इसके सिनोनिम्स होंगे aching, agonize, bitter, mournful, sad, wistful, doleful, pathet, pathetic, pitiful, है ना, पिटियस, मेलानकी या फिर लेमेंटेबल। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसके एंटोनिम्स होंगे delighted, excluding, glorying, happy, joyful, rejoicing, triumphant, joyous या फिर या फिर ब्लिथसम। ठीक है, इसके एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। एग्जाम्पल है we could hear the plaintive cry of the wounded animal in the wood. अगला वर्ड है आपका पीकेंट। पीकेंट एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है दिलचस्प होना, इंटरेस्टिंग होना। ठीक है, इसके इसके लिए हम पहले मीनिंग की बात करें तो इसकी मीनिंग होगा having a pleasantly sharp taste और एपिएटिंग फ्लेवर, प्लीजेंटली स्टिमुलेटिंग और एक्साइटिंग टू द माइंड. हम इसके अर्थ की बात करें हिंदी में तो इसका अर्थ होगा एक सुखद तेज स्वाद या स्वादिष्ट स्वाद। ठीक है, या मन को सुखद रूप से जो चीज़ अच्छी लगे, मतलब ये बेसिकली खाने के रूप में आप इस वर्ड को यूज़ करेंगे। इसके सिनोनिम की बात करें तो सिनोनिम होंगे पाइजेंट, है ना, इंट्रीगिंग, स्टिमुलेटिंग, है ना, इंटरेस्टिंग, फैसिनेटिंग, जेस्टी। वही हम इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसके एंटोनिम्स क्या होंगे आपके, ज़रा एंटोनिम्स देख लेते हैं एक बार। ब्लैंड, इंसिपेट, डल, जेस्टलेस और इंसिपेट। और यदि इसके एग्जाम्पल की बात करें तो इसके एग्जाम्पल होंगे Gobbler's restaurant have a secret piquant sauce that make the dish scrumptious. ठीक है, अगला वर्ड है प्रोक्टिविटी। प्रोक्टिविटी क्या है? प्रोक्टिविटी एक नाउन और इसका मतलब होता है झुकाव, टेंडिंग टुवर्ड समथिंग, झुकाव या टेंडिंग टुवर्ड समथिंग मतलब जब आपका झुकाव जैसे किसी धर्म की तरफ है, किसी गुरु की तरफ है, जैसे आप सारे बहुत सारे बच्चों का झुकाव है, है ना, तो प्रोक्लिटिविटी इसे हम बोलेंगे, प्रोक्लिविटी हम इसे बोलेंगे। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो इसके सिनोनिम क्या होंगे? लिकिंग, इंक्लिनेशन, टेंडेंसी, लीनिंग। और एंटोनिम्स होंगे इसके डिस्क्लाइनेशन, डिसलाइक एंड एंटीपैथी, हेट। चलिए इसके यूज देख लेते हैं। That his proclivity for cooking made him a big hit in the home owner associations. अगला है दोस्तों इंग्रेस। इंग्रेस जो वर्ड है ये एक नाउन है और इसका मतलब होता है प्रवेश। इंग्रेस एक नाउन है और इसका मतलब क्या होता है? प्रवेश करना। यदि मीनिंग की बात करें, the action और fact of going in, in entering, the cap, the capacity और राइट ऑफ द एंट्रेंस, मतलब जब आपके पास कहीं जाने का अधिकार प्राप्त हो तो उस स्थिति में आप यूज़ करेंगे इस वर्ड को। ठीक है, इसके सिनोनिम्स की बात करें तो इसके सिनोनिम्स होंगे entrance, access, admittance and approach. वहीं इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसके एंटोनिम्स होंगे एग्रेस एंड एग्जिट। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हमारे आज के दस वर्ड खत्म होते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे के सारे वर्ड पसंद आए होंगे। Thank you guys, thank you very much for watching us.